तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहते हैं कि इसमें बेसिकली हमें क्या करना है कि देखो यहाँ पर gravitational field किसी रीजन में दिया हुआ है। Let us suppose the gravitational field in a region is given by something like this. ये तो gravitational field इस रीजन में दिया हुआ है। इस क्वेश्चन को अगर मैं सॉल्व करूँगा तो gravitational field ई की वैल्यू हम सबको पता है यहाँ पे two i cap plus three J cap, ठीक है। यहाँ पे ये तो ये कहते हैं कि so that no work is done to move a particle along the line, मतलब अगर मैं एक पार्टिकल को इस लाइन पे चलाता हूँ, no work move a particle मान लो, तो कोई वर्क डन नहीं होगा। तो ये जो लाइन है, ये लाइन कैसी है यार, तो ये लाइन है three y plus two x plus five की लाइन है। तो इस पर मैं अगर किसी एम मास के पार्टिकल को मूव कराता हूँ, एम मास के पार्टिकल को मूव कराता हूँ इस लाइन पे, तो ये कहते हैं प्रूव करना कि कोई वर्क डन नहीं होगा। तो ये देखो सिंपल सी बात है यार, ये, ये भी इलेक्ट्रिक फील्ड भी लाइन है और ये भी लाइन है। तो अगर मैथमेटिक्स या फिजिक्स में तुम पढ़े होगे कि दो लाइन आपस में, तुम पढ़े होगे कि अगर दो लाइन आपस में, ये वाली लाइन, दो लाइन आपस में 90 डिग्री पर है, तो ये जो लाइन है मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड वाली लाइन है और इसका स्लोप एम वन है, और ये मान लो अपनी गिवन स्ट्रेट लाइन है और इसका स्लोप एम टू है। तो अगर एम वन और मल्टीप्लाइड बाई एम टू का प्रोडक्ट माइनस वन होता है तो ये दोनों लाइन जो है आपस में 90 डिग्री पर होते हैं। This are perpendicular, theta is equal to 90 degree. अगर इतना कंडीशन है then line are perpendicular, then line are perpendicular. तो लाइन परपेंडिकुलर होती है, मतलब अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड और इसका दोनों का स्लोप निकाल लूँ तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो slope of line, slope of line, तो जो लाइन यूज हो रहा है उस लाइन का स्लोप निकालो भाई। तो slope is equal to three y plus two x is equal to five है। तो अगर तुम देखोगे तो इसका जो three y is equal to आ जाएगा तो फाइव माइनस टू एक्स, इसका मतलब y की जो वैल्यू आ जाएगी minus two upon five x और प्लस फाइव बाई थ्री, ठीक है। तो इसका जो स्लोप है आप निकालोगे तो इसको कंपेयर कर दो स्ट्रेट लाइन से, y is equal to minus m x plus c से। तो अगर मैं इस लाइन से कंपेयर कर देता हूँ तो देखो मुझे क्या मिलने वाला है। तो इस लाइन से कंपेयर करने पे स्लोप एम वन की जो वैल्यू मिल जाएगी वो माइनस टू बाई फाइव मिल जाएगी। This is the slope m one. Again slope ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो लाइन है उसका स्लोप, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इस फॉर्मेट में दिया हुआ है, electric field is equal to two I cap plus three J cap, ये वाला इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मेट है। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इस फॉर्मेट में है तो इसको मैं लिख सकता हूँ X I cap plus Y J के फॉर्मेट में है। मतलब ये हुआ कि जो स्लोप है टेन थीटा टू स्लोप या एम टू, तो वो आ जाएगा Y upon X, Y upon X मतलब थ्री बाई टू, ठीक है। तो थ्री बाई टू ये स्लोप, तो इसका मतलब ये हुआ कि स्लोप, स्लोप का जो मल्टीप्लिकेशन है, slope M one multiplied by M two is equal to, तो three by two, multiplied by minus two by three, तो टू बाई थ्री ये वाला जो है टू बाई थ्री, ये यहाँ पर ये टू बाई ये थ्री आएगा, तो टू बाई थ्री है, ये वाली जो है वो बेसिकली ये थ्री है, तो ये यहाँ से थ्री आएगा, तो कोई बात नहीं। तो ये जो है, हाँ, तो ये आ जाएगा थ्री, तो यहाँ से टू बाई थ्री, तो ये जब पूरा कट कुट गया तो ये, ये इसको काट दिया, इसको काट दिया, इसको काट दिया, इसको काट दिया, तो माइनस वन। इससे ये बात प्रूफ हो गया कि दिस, हाँ, this, this, this means this is that this two line are, this two, हाँ, two lines are perpendicular, two lines are perpendicular. तो मतलब इनके बीच का जो एंगल है, मतलब अगर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड, अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, ठीक है, तो ये जो लाइन है वो इससे 90 डिग्री पर होगी। ये लाइन जो है, ये जो थीटा होगा, इनके बीच का एंगल 90 डिग्री होगा। अब अगर इस लाइन पे एक मास को मूव कराते हो, इस लाइन पे एक मास को मूव कराते हो, तो work done is equal to होता है force dot displacement D x. और फोर्स की वैल्यू क्या होती है? फोर्स की value mass multiplied by electric field और डिस्प्लेसमेंट डी एक्स। तो यहाँ से आ जाएगा M electric field E D X cos theta. तो यहाँ पर थीटा मास इलेक्ट्रिक फील्ड और डिस्प्लेसमेंट, अ, इस लाइन पे मूव करा रहे हैं, तो थीटा कॉस 90 हो गया, तो work done is equal to zero. तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी वर्क डन नहीं होगा अगर इस एक्सिस पर ये जो डिस्प्लेसमेंट डी एक्स वाली लाइन है इस पे मूव करा रहे हो इलेक्ट्रिक फील्ड से 90 डिग्री पे। तो आई होप कि ये सवाल आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ये अच्छी क्वालिटी एजुकेशन के साथ हमारे साथ बने रहो।